Uh. Yeah. Uh.
Hello everyone, welcome back. आज के इस वीडियो में हम प्रिपरेशन करेंगे मंडे के लिए कि हमें वहाँ पे कैसे ट्रेड करना है। फ्राइडे को जो हमारा गैप डाउन ओपन हुआ था, एमएससीआई का जो hdfc के वहाँ पे एक स्टेटमेंट आया था कि वहाँ से उनका बैलेंस शीट एडजस्टमेंट की वजह से सेलिंग पॉसिबल है 150 मिलियन डॉलर का वहाँ पे सेलिंग है, उसकी वजह से दोनों hdfc ट्विंस काफ़ी अच्छा सा पाँच परसेंट गैप डाउन हुआ था। उसकी वजह से nifty और bank nifty दोनों में हमें गैप डाउन देखने को मिला। पर जैसे मैंने आपको बताया था ग्रुप में कि आपको यहाँ पे सपोर्ट पे बाय करना है, 43,080 सपोर्ट था, वहाँ से जो बाउंस लिया था मार्केट ने, अगर आप देखोगे तो nifty ने 590 तक, यानी कि ये जो आपका लो है जहाँ से इसने बाउंस दिया था करीबन 500 पॉइंट था। फिर जाके यहाँ पे रेजिस्टेंस कहाँ पे लिया, जो प्रीवियस डेज का क्लोजिंग था उसी के आसपास से यहाँ पे इसने एक रेजिस्टेंस फेस किया और फिर से यहाँ पे एक फॉल आया, वापस सपोर्ट लिया प्रीवियस जोन। ये जो सपोर्ट आप देख रहे हो, अगर देखना है तो आप क्या कर सकते हो, जैसे ही आप हिस्ट्री चार्ट देखोगे तो आपको यहाँ पे पता चलेगा कि हाँ ये क्या था लास्ट टाइम का आपका एक ये जो ये जोन है वो था यहाँ पे रिजेक्शन का, यानी कोई भी रिजेक्शन को जब ब्रेकआउट देता है वो एक सपोर्ट का काम करता है, जो आप यहाँ पे देख सकते हो। तो इस बार यहाँ पे फिर से इसने सपोर्ट लिया, तो ऑलरेडी यहाँ पे कितनी हो गया, एक दो तीन और चार, चार बार सपोर्ट ले लिया। वापस जब बाउंस दिया तो ये एक जो प्राइस है यहाँ पे आप देखोगे, अगर जूम थोड़ा करते हैं तो डबल टॉप बनाया यहाँ पे, और फिर यहाँ से जो ब्रेकडाउन हुआ वो कंटिन्यू नीचे गया, और ये जो हमारा लेवल था वो था 43,080 के आसपास, तो वहाँ से आपको एक कंटिन्यूएशन फॉल भी देखने को मिला है। अब यहाँ पे क्या हो जाए कि जब तक आप इसके ऊपर यहाँ पे क्लोज नहीं होगे 43,090 के ऊपर, तब तक आपको यहाँ पे अच्छा सा बाइंग नहीं मिलेगा। इस जगह पे आने के बाद आपको फिर से एक रिजेक्शन मिल सकता है। और जिस हिसाब से हमारा आज फॉल हुआ है तो उसमें क्या है दोस्तों कि कभी भी अब जो बुलिश मार्केट होता है उसमें ऐसा फॉल आता है तो एक बाउंस यहाँ पे बनता है। अगर यहाँ पे डेली चार्ट अगर आप देखते हो तो अभी जी 23% है, इसका जो सपोर्ट है 42,530 है। और अगर इतना बाउंस आपको यहाँ पे फॉल आने को देख रहे हो, यानी कि ये जो हाई था 43,730 से लेके हमारा आज का लो है 42,580, ऑलमोस्ट 1100-1200 पॉइंट का आपको फॉल आया है। तो जब भी कोई ऐसा फॉल आता है वो इमीडिएटली यहाँ पे सेकंड फॉल के पहले एक छोटा सा बाउंस देता है। पॉसिबल कि हम यहाँ पे ये लेवल पे ओपन होते हैं और कंटिन्यूएशन भी नीचे जा सकते हैं, पर यहाँ पे आपको एक थोड़ा बाउंस मिलेगा, फिर से पोजीशन बनेगा और फिर से नीचे आ सकता है। आपका यहाँ पे रिवर्सल के लिए यही ध्यान में रखना है कि क्या हम यहाँ पे 42 530 के नीचे क्लोज हो रहे हैं कि नहीं। और ये जो एक दूसरी चीज़ क्या हो सकती है कि यहाँ पे हम कंटिन्यू ऊपर जा रहे थे, वीक वीक हैंड को किक आउट करने के लिए हमें एक रीज़न चाहिए जो hdfc का मिल गया और यहाँ पे सेल ऑफ आया, profit booking भी हो गया और अब वहाँ यहाँ से हम वापस ऊपर चलेंगे। उसके लिए 43,080 ध्यान में रखना है और nifty के लिए 18,210। ये दो लेवल जब आप ऊपर क्लोज करोगे तब मानना कि यहाँ पे ये जो वीक हैंड थे उनको बाहर निकाला और हम वापस अब नए हाई के लिए जाएंगे। और रिवर्सल के लिए 42,530 ध्यान में रखना है और यहाँ पे 18,010, अगर वापस हम 18,010 के नीचे क्लोजिंग होने लगे तो ये आपको वापस लेके जाएगा 17,800 के आसपास। अगर यहाँ पे आप देखते हो तो फिर यहाँ पे क्या होगा, इसके पहले आपको कोई अच्छा सा यहाँ पे सपोर्ट नहीं है, सीधा ये वाला है 860 वाला एंड फिर है यहाँ पे 780। तो ये एक क्या करेगा, वापस एक बार आ सकता है। अगर इसका हम फिबोनाची लगाते हैं, हमने यहाँ से कनेक्ट किया ये लेवल तक और उसको मैं 23 ऐड कर देता हूँ और 61 हटा देता हूँ। तो इसके लिए आपका जो आएगा पहला 930 एक सपोर्ट है जो आपको यहाँ पे ये कैंडल पे मिल रहा है। उसके बाद में इसको 38 भी देख लेते हैं कि क्या आता है। तो 38 जो आ रहा है वो 720 आ रहा है, तो इसके बीच में हमारा सपोर्ट होगा। तो हम 38 को निकाल देते हैं। तो हमारा जो सपोर्ट है अभी के हिसाब से आप देखेंगे तो ये कैंडल है 863 जो आपको सपोर्ट का काम करेगा। पर कब, जब हम ये लेवल के नीचे क्लोज होना चालू करेंगे। 18,010 इंपॉर्टेंट है। सिमिलर है फिन nifty में भी काफ़ी अच्छा सा यहाँ पे हमारा क्लोजिंग था, उसके ऑपोजिट हमने यहाँ पे ओपनिंग किया। ये हमारा ओपन इक्वल टू हाई था। हमारा पहले भी टारगेट क्या था, 19,500 था। तो यहाँ पे इसने एग्जैक्टली 19,501 था। ये क्यों यहाँ पे टारगेट था, क्योंकि लास्ट टाइम हमारा यही यहाँ पे टॉप बना था। तो अभी तीन बार इसने हाई लगा चुका है, तो उसकी वजह से यहाँ से थर्ड टाइम रिजेक्शन हमको मिल रहा है। तो इसका अगर फिबोनाची लगाते हैं तो हम यहाँ से लगाएंगे तो अभी की जो है हमारा क्लोजिंग नियर टू 23% के आसपास है, पर इसके नीचे अगर हमने सस्टेन किया तो ये एक बार वापस ये लेवल 18,700 तक का भी हमें लेवल दिखा सकता है। इसमें अगर हमें कंफर्मेशन लेना है कि क्या ये किक ऑफ था, तो इसके लिए आपको यहाँ पे 19,230 के ऊपर क्लोज होना पड़ेगा, तब वापस हम 500 के ऊपर जाएंगे। अब जाएंगे 500 के ऊपर तो हम 20,000 के पास जा सकते हैं। दोस्तों अगर आप इस चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करना, वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर जरूर करना। option chain देखें तो आपको यहाँ पे क्या देखने को मिला है कि 18,200 अभी भी यहाँ पे 62 लाख पुट ओपन है।
यानी कि इन द मनी होने के बाद 140 पॉइंट इन द मनी है और आज यहाँ पे फ्रेश ऐड भी हुआ है। टोटल अभी 62 लाख है। ऑपोजिट आप देखेंगे तो हाईएस्ट कॉल भी उधर है, तो वो आपका एक रेजिस्टेंस का काम करेगा। और पुट यहाँ पे ये जो होल्ड करके गए वो यहाँ पे एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि हमारा एक्सपायरी 18,200 के आसपास होगा। सेकंड चीज, आपको यहाँ पे in the money call short हुआ दिख रहा है, जबकि पुट में आपको अनवाइंडिंग देखने को मिला। डेफिनेटली मार्केट डाउन था तो ये पॉसिबल है, पर अभी हमें ध्यान में जो रखना है वो 18,100 का यहाँ पे ओ आई 22 लाख आज ऐड हुआ है, 61 लाख टोटल है। अगर इसमें हमको इंक्रीज देखने को मिल रहा है और ये जो अब 18,200 है इसमें से कोई भी यहाँ पे एग्जिट नहीं हो रहा है पर और ऐड हो रहा है। और सेकंड चीज़ कि आपका यहाँ पे 18,100 पे profit booking आती है तो आप वापस 18,200 जाओगे। इसमें शॉर्ट कवरिंग कब आएगी? जब आप वापस 18,130 के ऊपर सस्टेन करने लगोगे तब आपको यहाँ पे एक ऊपर की साइड देखने को मिलेगा अच्छा सा बाउंस बैक। banknifty का भी देख लेते हैं। तो banknifty में इतना बेरिश नहीं देखने को मिल रहा है डेटा में जितना हमें थोड़ा nifty में देखने को मिला था। तो उस पुट में अभी भी 43,000 तक शॉर्ट हुआ है। मेरा भी एक ओपन है और उसमें मेरा जो दो है, एक तो 42,500 पे मेरा पुट शॉर्ट है, 43,000 पे पुट शॉर्ट है। अ, मैं इन द मनी कैरी करके गया, पर मेरा जो शॉर्ट का प्राइस है 500 के आसपास है और जो ये 42,500 का है वो है 220 के आसपास। तो यहाँ पे थोड़ा अगर डीके भी मिल गया, थोड़ा 50, ये जो अभी एस जी एक्स nifty दिखाई दे रहा है कि 54 पॉइंट ऊपर खुलेगा तो nifty बैंक हो सकता है 200 पॉइंट ऊपर खुले। हमारा जो क्लोजिंग है 700, तो अगर 900 के आसपास खुल गया तो मैं पहले क्या करूँगा कि जो मेरा 43,000 वाला है पुट उसको मैं कवर कर लूँगा और फिर देखूँगा कि अगर 43,080 के ऊपर सस्टेन करता है तब मैं वापस इसको ऐड करूँगा, नहीं तो फिर मेरा जो 42,500 का पुट है उसके सामने मैं 43,000 का कॉल बेच के फिर मैं उसको होल्ड करूँगा। क्योंकि यहाँ पे देखेंगे तो जो हाईएस्ट ओ आई चेंज हुआ है वो 43,000 पे हुआ है। तो ये मुझे यहाँ पे कॉन्फिडेंस देगा कि अगर ये मेरा 42,500 वाला 200 पॉइंट अगर ये हमारा bank nifty ओपन ओपन होता है तो ये करीबन हो जाएगा 100 120 के आसपास। ये 43,000 वाला जो 162 है वो हो जाएगा 210 या 220 के आसपास। तो ये दोनों मैं बेच सकता हूँ। तो यहाँ पे मेरा 220, यहाँ पे भी 220 हो जाएगा, तो उस हिसाब से 400 पॉइंट का यहाँ पे एक स्ट्रैडल बन जाएगा। आपको जो ध्यान में रखना है यहाँ पे, वो ध्यान में रखना है 42,500 का कॉल। अभी यहाँ पे तीन लाख फिफ्टी थाउजेंड है। अगर यहाँ पे फिर से इंक्रीज होने लगता है तो हाई चांस है कि हम वापस नीचे एक बार आएंगे और ये 42,530 तक जा सकते हैं, तो वो हमारे लिए इम्पोर्टेंट रहेगा। तो उस हिसाब से हमें यहाँ पे ट्रेड करना है।
फिर nifty का भी देख लेते हैं वहाँ पे कैसा डेटा बना है। यहाँ पे थोड़ा बेरिशनेस ज़्यादा दिख रहा है कंपेयर टू हमारा Banknifty, क्योंकि इसमें क्या है hdfcbank भी और hdfc दोनों का आ गया है और hdfc लाइफ वो तीन करके यहाँ पे ज़्यादा थोड़ा बेरिश दिख रहा है। उसके हिसाब से हमें यहाँ पे क्या है कि जो नेक्स्ट सपोर्ट है काफ़ी दूर है 18,600 पर उसके पहले देखेंगे तो 18,900 एंड 19,000, 19,000 एक राउंड फिगर है, तो उसके साइड में देखेंगे तो दोनों का अगर मिलाते हो ओ आई तो 150 के आसपास बैठ रहा है। तो नीचे में हमें ध्यान में जो रखना है वो 18,850, 19,150 ऊपर में है, ध्यान में रखना है। पर ओ आई के हिसाब से देखेंगे तो आपको जो मॉनिटर करना है वो 19,000 का पुट में ध्यान में रखना है। अगर यहाँ से फिर से कमजोरी होती है यानी ये 13 लाख से और कम हो जाता है और ऑपोजिट आपका 19,000 कॉल 7 लाख से बढ़कर 12 लाख हो जाता है तो मार्केट आपका फिर से यहाँ पे नीचे जा सकता है। तो ये कुछ चीज़ है जो आपको ध्यान में रखना होता है। वापस चलते हैं चार्ट पे। तो डेली चार्ट में फर्स्ट है हमारा hdfc AMC, जिसको हमने लास्ट टाइम भी कवर किया था। इसको हमने यहाँ पे वेट कर रहे, जब इसके ऊपर हम एक क्लोजिंग करेंगे तो हमारा टारगेट यहाँ पे होगा 1952। यहाँ पे क्लियर ये एक यहाँ पे अच्छा सा टारगेट ऊपर की साइड मिल सकता है। जब एक्टिव हो जाएगा तब आपका ये जो आज का कैंडल का लो है वो आपका एक स्टॉप लॉस हो जाएगा और ऊपर में ये टारगेट रहेगा। अंबुजा एक ट्रायंगल पैटर्न बना के ब्रेकआउट दिया हुआ है और ये जो लेवल है प्रीवियसली यहाँ पे देखेंगे तो ये वाला ये कैंडल यहाँ पे तीन चार बार इसने रेजिस्टेंस फेस किया है करीबन 400 के आसपास। तो हम वेट करेंगे 406 के ऊपर सस्टेन करता है तो इसको बाय करेंगे। इसका जो पहला टारगेट आएगा 458 तक जा सकता है, क्योंकि यहाँ पे आपके पास कोई भी इतना रेजिस्टेंस नहीं है, तो इसके लिए आप लॉन्ग कर सकते हो। इसके ऊपर सस्टेन किया तो फाइनल टारगेट 486 आएगा। और इसमें दूसरी चीज़ आपको क्या ध्यान में रखना है कि अगर ये 406 को ब्रेक नहीं कर पा रहा है और वापस जब आएगा और ये लेवल को ब्रेक कर देता है 381, तो आपको वहाँ पे शॉर्ट करना है, आपका टारगेट फिर यहाँ पे 310 होगा। ये हिसाब से हमें यहाँ पे ट्रेड करना है। बिल इसका अगर देखेंगे तो आपको एक डब्ल्यू पैटर्न दिख रहा है जो कंप्लीशन हो चुका था, पर इस लेवल से अगर देखते हैं तो अभी भी यहाँ पे पेंडिंग है। ब्रेकआउट के बाद ये जो नेकलाइन है वो सपोर्ट का काम किया है। अगर इसी जगह को होल्ड कर जाता है तो आपका लॉन्ग बनेगा यहाँ पे 83.80 के बाद में 91.55 आपका टारगेट रहेगा। मन्नापुरम इसमें भी काफ़ी अच्छा सा फॉल आया है। ज़्यादातर क्या होता है धीरे धीरे मार्केट जब ऊपर जाने लगता है तब ऐसा कोई बड़ा फॉल आता है तो जिन्होंने यहाँ पे profit booking किया है, सॉरी बाइंग किया है, उनका profit booking एक साथ में आ जाता है विद हाईएस्ट वॉल्यूम यहाँ पे शॉर्ट हुआ है। अब ये क्या है कि 61% को सपोर्ट लिया है। अब आपको ध्यान में क्या रखना है कि 108 का लेवल, अगर यहाँ पे बाउंस आता है 108 को ये ब्रेक नहीं कर पा रहा है तो आप यहाँ पे शॉर्ट कर सकते हो। आपका स्टॉप लॉस बनेगा 113, आपका टारगेट 90 होगा। maruti काफ़ी अच्छा सा यहाँ पे चार्ट में दिख रहा है। ये एक ब्रेकआउट हमें यहाँ पे इस लेवल पे दिख रहा है, तो इसको हमें ट्रेड कैसे करना है कि अगर यहाँ पे ये लेवल तक कहीं पे भी मिल जाती है 8851 तक का और इसको होल्ड करता है तो आप यहाँ पे बाय करोगे, आपका स्टॉप लॉस रहेगा 87.23 और पहला जो यहाँ पे आपका टारगेट उस टाइम होगा 9050 होगा, उसके ऊपर ब्रेकआउट पर सस्टेन कर गया तो फिर आपका लंबा टारगेट आएगा जो हम यहाँ पे इसको ट्रेड करेंगे 9800 तक का। चार्ट के हिसाब से काफ़ी अच्छा सा यहाँ पे दिख रहा है, डबल बॉटम बना के इसने एक अप मूव दिया है, तो ये चार्ट को आप आपके वॉच लिस्ट में रख सकते हो। छोटा सा रिस्क है, बड़ा सा टारगेट है इसमें। ग्लोबल क्यूज देखते हैं, जहाँ पे मैंने आपके साथ शेयर किया था डाउ जोन्स का चार्ट की ये एक आपका सपोर्ट है। सपोर्ट के बाद में 50% रिट्रेसमेंट है, उसी के आसपास इसने कंसोलिडेशन किया, बाद में इसने ब्रेकआउट दिया। अगर आप यहाँ पे 5 मिनट का चार्ट देखते हो तो आप देखोगे ये जो 50% यहाँ पे इसका फिबोनाची था उसी के आसपास यहाँ पे कंसोलिडेशन किया, एक बार रिट्रेसमेंट आया। ये जब यहाँ पे रिट्रेसमेंट हो रहा था, मैंने काफ़ी इमेजेस भी देखा था सोशल मीडिया में, यहाँ पे वो लोग फ्लैग पैटर्न बना के यहाँ के टारगेट दे रहे थे। तो वहाँ पे क्या होता है, ये साइकोलॉजी लेवल जैसे हमारे इंडिया में चलता है वैसे उधर भी रहता है। आपको ध्यान में क्या रखना होता है कि जिस हिसाब से यहाँ पे एक कंसोलिडेशन हो रहा है तो पॉसिबल है कि हम लॉन्ग का ट्रेड देखें ना कि शॉर्ट का, क्योंकि यहाँ पे काफ़ी सारे लोग शॉर्ट का ही देख रहे थे। तो आपको यहाँ पे ऊपर की साइड ब्रेकआउट डेफिनेटली मिलेगा जो यहाँ पे हमें देखने को मिला है। S G X nifty fifty four point ऊपर बंद हुआ है। सबसे अच्छा अच्छा चार्ट जो है वो यहाँ पे इसका है, नस्डैक का। 50% हर बार ये रिट्रेसमेंट लेता है, इस बार भी लिया है और लास्ट टाइम इसने टारगेट दिया था 1.27। अब यहाँ पे कंसोलिडेशन करके ये ब्रेकआउट आया हुआ है, तो इसको आपको ये लेवल ध्यान में रखना है 13,287, 13,290 के ऊपर अगर ये सस्टेन करने में कामयाब हो जाता है तो यहाँ से और 600 पॉइंट ऊपर जा सकता है। बाकी चीज़ देखेंगे तो डॉलर इंडेक्स कमज़ोर हुआ है, यूएस बॉन्ड यील्ड थोड़ा सा इंक्रीज हुआ है, क्रूड ऑयल जो बाउंस आया है सपोर्ट से, यहाँ पे ये वाला जो सपोर्ट था वहीं से एक बाउंस आया है। तो अभी आपको ध्यान में रखना है कि अगर ये फिर से ये लेवल को ब्रेक नहीं कर पाता है 77.60, ये नीचे की ओर आएगा। जो ये क्रूड अपना इंडिया का गोल्ड सिल्वर, मैं वो वीकली जो चार्ट करूँगा वीडियो, उसमें मैं इसको इंक्लूड कर दूंगा। यूएसडी आईएनआर अभी भी हम वेट कर रहे हैं, यहाँ पे आके ये सपोर्ट लेगा। वापस हमने 12 के ऊपर आज विक्स को यहाँ पे क्लोज किया है, पर जिस हिसाब से वोलाटिलिटी था ये होना चाहिए था 13 के ऊपर। के बैक टू intraday चार्ट में चलते हैं और समझते हैं कि कैसे इसको ट्रेड करना है nifty bank nifty.
तो इस हिसाब से जब चार्ट देखते हो आपको लग रहा यहाँ पे पहले क्या देखने को मिल रहा है कि एक सपोर्ट, तो आप क्या करोगे, ये लेवल को यहाँ पे मार्क करोगे और ये आपका एक सपोर्ट का काम करेगा। तो जब तक हम इसके ऊपर है हमें यहाँ पे शॉर्ट नहीं करना है और मार्केट को यहाँ पे शॉर्ट जो लॉन्ग करना है वो भी आपको जब तक ये लेवल के ऊपर नहीं जाएगा आपको यहाँ पे एक अच्छा सा ट्रेड नहीं मिलेगा। सेफ जोन जो रहता है वो ये रहेगा, ये पॉइंट जहाँ से हमने यहाँ पे कंसोलिडेशन किया था, तो काफ़ी दूर है 178। तो अगर हम गैप अप ओपन हो जाते हैं और गैप अप भी कितना 126 के ऊपर, इसको मार्क कर देते हैं ये लेवल। अगर हम यहाँ पे गैप अप ओपन होता है इसके ऊपर और जब यहाँ पे कंसोलिडेशन करके वापस जब 147 को ब्रेक करते हैं, हम यहाँ पे ट्रेड करेंगे, हमारा टारगेट 210 रहेगा। तो ये लेवल पे आप यहाँ पे बाय कर सकते हो। सेकंड चीज़, फ्लैट ओपनिंग होती है। तो फ्लैट ओपनिंग होती है तो आपको ध्यान में रखना है, जब तक हम इसको कंफर्मेशन के साथ ब्रेक नहीं करते हमें इमीडिएटली शॉर्ट नहीं करना है। अगर ये कंटिन्यूएशन जाता है तो जाने देने का, एक कंफर्मेशन ज़रूरी है, तभी हम यहाँ पे एक शॉर्ट करेंगे। अगर बड़ा गैप डाउन ओपन हो जाता है यहाँ पे 7960 तक का, तो आपका एक बाइंग अपॉर्चुनिटी रहेगा, आपको ये वापस 1840 तक जाता हुआ दिखेगा। तो दो सिनारियो हमें यहाँ पे ट्रेड करना है, गैप डाउन 960 के आसपास बाय करना है, गैप अप 18126 के बाद में बाय करना है। सिमिलर इसमें क्लियर एक जोन है, ये वाला, ये आपका एक सपोर्ट जोन है अभी के लिए। तो मार्केट अगर इसी लेवल के आसपास कहीं पे खुलता है, होल्ड कर जाता है, तो आप बाय करोगे 720 के ऊपर। 720 के ऊपर बाय करने के बाद आपका टारगेट 826 आएगा और यहाँ पे सेकंड जो आएगा वो आएगा 43,040 के आसपास। अगर हम यहाँ पे गैप अप ओपन हो जाते हैं और वो ओपन होते हैं 42,826 के आसपास, तो हमें यहाँ पे वेट करना पड़ेगा। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे इसको। हम्म, अगर हम यहाँ पे गैप अप ओपन होते हैं इसके ऊपर कहीं पे भी, तो जब भी यहाँ पे छोटा सा डीप आता है, समझो 900 के आसपास हमने ओपन किया, वापस इस लेवल पे आते हैं, होल्ड कर जाते हैं, तो बाय करेंगे फॉर द टारगेट 43,040 तक। अगर गैप अप ही हमारा 43,000 होता है तो हम छोटा सा रिस्क लेंगे यहाँ पे कि 43,040 का 40 पॉइंट का रिस्क लेंगे, हमारा 88 का स्टॉप लॉस लेके हम शॉर्ट करेंगे, वापस ये आपको 830 तक आता हुआ दिखेगा, तब आपको यहाँ पे एक अच्छा सा प्रॉफिट मिलेगा। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ आज का ये वीडियो पसंद आया होगा, कुछ अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर जरूर करना। थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं नए वीडियो में। Take care, bye bye.